C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय बारह, घातांक और घात। पृष्ठ संख्या 201 से लेकर पृष्ठ संख्या 208 तक। आइए सुनते हैं अध्याय बारह, घातांक और घात। पृष्ठ संख्या 201 बारह दशमलव एक, भूमिका। क्या आप जानते हैं पृथ्वी का द्रव्यमान पाँच नौ सात शून्य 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 किलोग्राम है। हम पिछली कक्षा में पहले ही पढ़ चुके हैं कि इस प्रकार की बड़ी संख्याओं को ज़्यादा सुविधाजनक घातांकों को उपयोग करते हुए कैसे लिख सकते हैं, जैसे पाँच दशमलव नौ सात गुणा दस की घात चौबीस किलोग्राम। हम दस के ऊपर चौबीस को दस की घात चौबीस पढ़ते हैं। हम जानते हैं कि दो की घात पाँच बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो तथा दो की घात m बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो और इसी प्रकार गुणा दो गुणा दो m बार। दो की घात घटा दो किसके बराबर है, अब हमें ज्ञात करना चाहिए। यहाँ घातांक ऋणात्मक परिमेय संख्या है। दस की घात चौबीस में चौबीस घातांक है और दस आधार है। हम कहते हैं कि दस की घात चौबीस है। बारह दशमलव दो ऋणात्मक घातांकों की घात। आप जानते हैं कि दस वर्ग बराबर है दस गुणा दस बराबर है सौ। दस की घात एक बराबर है दस बराबर है सौ बटा दस। दस की घात शून्य बराबर है एक बराबर है दस बटा दस। दस की घात घटा एक बराबर है प्रश्न चिन्ह।
ऊपर के प्रतिरूप को आगे बढ़ाते हुए हम पाते हैं दस की घात घटा एक बराबर है एक बटा दस। इसी प्रकार दस की घात घटा दो बराबर है एक बटा दस भाग दस बराबर है एक बटा दस गुणा एक बटा दस बराबर है एक बटा सौ बराबर है एक बटा दस वर्ग। दस की घात घटा तीन बराबर है एक बटा सौ भाग दस बराबर है एक बटा सौ गुणा एक बटा दस बराबर है एक बटा हजार बराबर है एक बटा दस की घात तीन। दस की घात घटा दस किसके बराबर है? जब घातांक एक से कम होता है, तब मान पूर्व मान का एक बटा दसवां भाग हो जाता है। पृष्ठ संख्या 202 निम्नलिखित को जानिए। तीन की घात तीन बराबर है तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर है सत्ताईस। तीन की घात दो बराबर है तीन गुणा तीन बराबर है नौ बराबर है सत्ताईस बटा तीन। संख्या को आधार तीन से विभाजित किया है। तीन की घात एक बराबर है तीन बराबर है नौ बटा तीन। तीन की घात शून्य बराबर है एक बराबर है तीन बटा तीन। इस प्रकार उपरोक्त प्रतिरूप को समझने पर हम कहते हैं, तीन की घात घटा एक बराबर है एक भाग तीन बराबर है एक बटा तीन। तीन की घात घटा दो बराबर है एक बटा तीन भाग तीन बराबर है एक बटा तीन गुणा तीन बराबर है एक बटा तीन की घात दो। तीन की घात घटा तीन बराबर है एक बटा तीन की घात दो भाग तीन बराबर है एक बटा तीन की घात दो गुणा एक बटा तीन बराबर है एक बटा तीन की घात तीन। इसी प्रकार दस की घात घटा दो से पुनः आप प्राप्त कर सकते हैं। दस की घात घटा दो बराबर है एक बटा दस की घात दो या दस की घात दो बराबर है एक बटा दस की घात घटा दो। दस की घात घटा तीन बराबर है एक बटा दस की घात तीन या दस की घात तीन बराबर है एक बटा दस की घात घटा तीन।
तीन की घात घटा दो बराबर है एक बटा तीन की घात दो या तीन की घात दो बराबर है एक बटा तीन की घात घटा दो इत्यादि। साधारणतया हम कह सकते हैं कि किसी शून्यतर परिमेय संख्या a के लिए a की घात घटा m बराबर है एक बटा a की घात m, जहाँ m एक धनात्मक परिमेय संख्या है। A की घात घटा m, a की घात m का गुणात्मक प्रतिलोम है। प्रयास कीजिए, गुणात्मक प्रतिलोम लिखिए। एक, दो की घात घटा चार, दो, दस की घात घटा पाँच, तीन, सात की घात घटा दो, चार, पाँच की घात घटा तीन, पाँच, दस की घात घटा सौ। हमने सीखा कि संख्याओं को विस्तारित घातांक रूप में कैसे लिख सकते हैं, जैसे 1425 बराबर है एक गुणा दस की घात तीन जमा चार गुणा दस की घात दो जमा दो गुणा दस की घात एक जमा पाँच गुणा दस की घात शून्य। अब हमें समझना चाहिए कि एक हज़ार चार सौ पच्चीस दशमलव तीन छः को विस्तारित रूप में कैसे व्यक्त कर सकते हैं। हम जानते हैं एक हज़ार चार सौ पच्चीस दशमलव तीन छः बराबर है एक गुणा एक हज़ार जमा चार गुणा सौ जमा दो गुणा दस जमा पाँच गुणा एक जमा तीन बटा दस जमा छः बटा सौ बराबर है एक गुणा दस की घात तीन जमा चार गुणा दस की घात दो जमा दो गुणा दस जमा पाँच गुणा एक जमा तीन गुणा दस की घात घटा एक जमा छः गुणा दस की घात घटा दो। दस की घात घटा एक बराबर है एक बटा दस दस की घात घटा दो बराबर है एक बटा दस की घात दो बराबर है एक बटा सौ। प्रयास कीजिए घातांकों का उपयोग करते हुए निम्न को विस्तारित रूप में लिखिए। एक एक हज़ार पच्चीस दशमलव छः तीन, दो, एक हज़ार दो सौ छप्पन दशमलव दो चार नौ। पृष्ठ संख्या दो सौ तीन।
बारह दशमलव तीन घातांक के नियम। हम सीख चुके हैं कि कोई भी शून्यतर परिमेय संख्या a के लिए a की घात m गुणा a की घात n बराबर है a की घात m जमा n, जहां m और n प्राकृत संख्याएं हैं। यदि घातांक ऋणात्मक है तो भी क्या यह नियम सत्य है? हमें खोजना चाहिए। एक, हम जानते हैं कि दो की घात घटा तीन बराबर है एक बटा दो की घात तीन और दो की घात घटा दो बराबर है एक बटा दो की घात दो। अतः दो की घात घटा तीन गुणा दो की घात घटा दो बराबर है एक बटा दो की घात तीन गुणा एक बटा दो की घात दो बराबर है एक बटा दो की घात तीन गुणा दो की घात दो बराबर है एक बटा दो की घात तीन जमा दो बराबर है दो की घात घटा पाँच। ए की घात घटा m बराबर है एक बटा ए की घात m कोई शून्यतर परिमेय संख्या a के लिए। घटा पाँच दो घातांकों, घटा तीन और घटा दो का योग है। दो, घटा तीन की घात घटा चार गुणा घटा तीन की घात घटा तीन लेने पर घटा तीन की घात घटा चार गुणा घटा तीन की घात घटा तीन बराबर है एक बटा घटा तीन की घात चार गुणा एक बटा घटा तीन की घात तीन बराबर है एक बटा घटा तीन की घात चार गुणा घटा तीन की घात तीन बराबर है एक बटा घटा तीन की घात चार जमा तीन बराबर है घटा तीन की घात घटा सात। घटा चार जमा घटा तीन बराबर है घटा सात। तीन, अब पाँच की घात घटा दो गुणा पाँच की घात चार को लिखिए। पाँच की घात घटा दो गुणा पाँच की घात चार बराबर है एक बटा पाँच की घात दो गुणा पाँच की घात चार बराबर है पाँच की घात चार बटा पाँच की घात दो बराबर है पाँच की घात चार घटा दो बराबर है पाँच की घात दो, क्योंकि घटा दो जमा चार बराबर है दो।
कक्षा सात में आप सीख चुके हैं कि कोई भी शून्यतर परिमेय संख्या a के लिए a की घात m बटा a की घात n बराबर है a की घात m घटा n, जहां m और n प्राकृत संख्याएं हैं और m n से बड़ा है। अब घटा पाँच की घात घटा चार गुणा घटा पाँच की घात दो को लिखिए। घटा पाँच की घात घटा चार गुणा घटा पाँच की घात दो बराबर है एक बटा घटा पाँच की घात चार गुणा घटा पाँच की घात दो बराबर है घटा पाँच की घात दो बटा घटा पाँच की घात चार बराबर है एक बटा घटा पाँच की घात चार गुणा घटा पाँच की घात घटा दो बराबर है एक बटा घटा पाँच की घात चार घटा दो बराबर है घटा पाँच की घात घटा दो। घटा चार जमा दो बराबर है घटा दो। साधारणतया हम कह सकते हैं कि किसी शून्यतर परिमेय संख्या a के लिए a की घात m गुणा a की घात n बराबर है a की घात m जमा n, जहां m और n परिमेय संख्याएं हैं। प्रयास कीजिए, घातांक रूप को सरल कीजिए और लिखिए। एक घटा दो की घात घटा तीन गुणा घटा दो की घात घटा चार। दो पी की घात तीन गुणा पी की घात घटा दस। तीन तीन की घात दो गुणा तीन की घात घटा पाँच गुणा तीन की घात छः। इसी प्रकार आप निम्न घातांकों के नियमों को सत्यापित कर सकते हैं जहां a और b शून्यतर परिमेय संख्याएं और m, n कोई पूर्णांक हैं। एक a की घात m बटा a की घात n बराबर है a की घात m घटा n। दो कोष्ठक में a की घात m की घात n बराबर है a की घात m n। तीन a की घात m गुणा b की घात m बराबर है कोष्ठक में a b की घात m। चार a की घात m बटा b की घात m बराबर है कोष्ठक में a बटा b की घात m।
पाँच, ए की घात शून्य बराबर है एक। इन नियमों को आप कक्षा सात में धनात्मक घातांक में भी सीख चुके हैं। आइए उपरोक्त घातांकों के नियमों का उपयोग करते हुए कुछ उदाहरणों को हल करते हैं। पृष्ठ संख्या 204। उदाहरण एक, मान ज्ञात कीजिए। एक, दो की घात घटा तीन, दो, एक बटा तीन की घात घटा दो। हल। एक, दो की घात घटा तीन बराबर है एक बटा दो की घात तीन बराबर है एक बटा आठ। दो, एक बटा तीन की घात घटा दो बराबर है तीन की घात दो बराबर है तीन गुणा तीन बराबर है नौ। उदाहरण दो, सरल कीजिए। एक, कोष्ठक में घटा चार की घात पाँच गुणा कोष्ठक में घटा चार की घात घटा दस। दो, दो की घात पाँच भाग दो की घात घटा छः। हल। एक, कोष्ठक में घटा चार की घात पाँच गुणा कोष्ठक में घटा चार की घात घटा दस बराबर है कोष्ठक में घटा चार की घात पाँच घटा दस बराबर है कोष्ठक में घटा चार की घात घटा पाँच बराबर है एक बटा कोष्ठक में घटा चार की घात पाँच। ए की घात m गुणा ए की घात n बराबर है ए की घात m जमा n तथा ए की घात घटा m बराबर है एक बटा ए की घात m। दो, दो की घात पाँच भाग दो की घात घटा छः बराबर है दो की घात पाँच घटा कोष्ठक में घटा छः बराबर है दो की घात ग्यारह। ए की घात m भाग ए की घात n बराबर है ए की घात m घटा n। उदाहरण तीन, चार की घात घटा तीन को घात और उसके आधार दो के रूप में लिखिए। हल हमें प्राप्त है चार बराबर है दो गुणा दो बराबर है दो की घात दो। अतः कोष्ठक में चार की घात घटा तीन बराबर है कोष्ठक में दो गुणा दो की घात घटा तीन बराबर है कोष्ठक में दो की घात दो की घात घटा तीन बराबर है दो की घात दो गुणा घटा तीन बराबर है दो की घात घटा छः।
कोष्ठक में a की घात m की घात n बराबर है a की घात mn। उदाहरण चार, सरल कीजिए और उत्तर घातांक के रूप में लिखिए। एक, कोष्ठक में दो की घात पाँच भाग दो की घात आठ की घात पाँच गुणा दो की घात घटा पाँच। दो, कोष्ठक में घटा चार की घात घटा तीन गुणा पाँच की घात घटा तीन गुणा घटा पाँच की घात घटा तीन। तीन, एक बटा आठ गुणा तीन की घात घटा तीन। चार, घटा तीन की घात चार गुणा पाँच बटा तीन की घात चार। हल एक, कोष्ठक में दो की घात पाँच भाग दो की घात आठ की घात पाँच गुणा दो की घात घटा पाँच बराबर है कोष्ठक में दो की घात पाँच घटा आठ की घात पाँच गुणा दो की घात घटा पाँच बराबर है कोष्ठक में दो की घात घटा तीन की घात पाँच गुणा दो की घात घटा पाँच बराबर है दो की घात घटा पंद्रह घटा पाँच बराबर है दो की घात घटा बीस बराबर है एक बटा दो की घात बीस। दो, कोष्ठक में घटा चार की घात घटा तीन गुणा कोष्ठक में पाँच की घात घटा तीन गुणा कोष्ठक में घटा पाँच की घात घटा तीन बराबर है कोष्ठक प्रारंभ कोष्ठक में घटा चार गुणा पाँच गुणा कोष्ठक में घटा पाँच कोष्ठक अंत की घात घटा तीन बराबर है कोष्ठक में सौ की घात घटा तीन बराबर है एक बटा सौ की घात तीन। नियम से ए की घात m गुणा b की घात m बराबर है कोष्ठक में ए बी की घात m और a की घात घटा m बराबर है एक बटा a की घात m। तीन, एक बटा आठ गुणा कोष्ठक में तीन की घात घटा तीन बराबर है एक बटा दो की घात तीन गुणा कोष्ठक में तीन की घात घटा तीन बराबर है दो की घात घटा तीन गुणा तीन की घात घटा तीन बराबर है कोष्ठक में तीन गुणा तीन की घात घटा तीन बराबर है छः की घात घटा तीन बराबर है एक बटा छः की घात तीन।
चार घटा तीन की घात चार गुणा पाँच बटा तीन बराबर है कोष्ठक में घटा एक गुणा तीन की घात चार गुणा पाँच की घात चार बटा तीन की घात चार बराबर है घटा एक की घात चार गुणा तीन की घात चार गुणा पाँच की घात चार बटा तीन की घात चार बराबर है घटा एक की घात चार गुणा पाँच की घात चार बराबर है पाँच की घात चार। क्योंकि हम जानते हैं घटा एक की घात चार बराबर है एक। उदाहरण पाँच, m का मान ज्ञात कीजिए ताकि घटा तीन की घात m जमा एक गुणा घटा तीन की घात पाँच बराबर है घटा तीन की घात सात। हल, घटा तीन की घात m जमा एक गुणा घटा तीन की घात पाँच बराबर है घटा तीन की घात सात। घटा तीन की घात m जमा एक जमा पाँच बराबर है घटा तीन की घात सात। घटा तीन की घात m जमा छः बराबर है घटा तीन की घात सात। दोनों ओर की घातों के आधार समान हैं जो एक तथा घटा एक से भिन्न हैं, अतः उनके घातांक समान होने चाहिए। अतः m जमा छः बराबर है सात या m बराबर है सात घटा छः बराबर है एक। A की घात n बराबर है एक यदि n बराबर है शून्य। A की घात एक या a की घात घटा एक के अतिरिक्त किसी भी a के लिए यह होगा। A बराबर है एक के लिए एक की घात एक बराबर है एक की घात दो बराबर है एक की घात तीन बराबर है एक की घात घटा दो बराबर है रिक्त स्थान बराबर है एक या एक की घात n बराबर है एक असीमित n के लिए। A बराबर है घटा एक के लिए घटा एक की घात शून्य बराबर है घटा एक की घात दो बराबर है घटा एक की घात चार बराबर है घटा एक की घात घटा दो बराबर है रिक्त स्थान बराबर है एक या घटा एक की घात p बराबर है एक, p कोई सम पूर्णांक। पृष्ठ संख्या 205।
उदाहरण छः, दो बटा तीन की घात घटा दो का मान प्राप्त कीजिए। हल दो बटा तीन की घात घटा दो बराबर है दो की घात घटा दो बटा तीन की घात घटा दो बराबर है तीन की घात दो बटा दो की घात दो बराबर है नौ बटा चार। दो बटा तीन की घात घटा दो बराबर है दो की घात घटा दो बटा तीन की घात घटा दो बराबर है तीन की घात दो बटा दो की घात दो बराबर है तीन बटा दो की घात दो। अतः साधारणतः a बटा b की घात घटा m बराबर है b बटा a की घात m। उदाहरण सात, सरल कीजिए। एक, कोष्ठक प्रारंभ, एक बटा तीन की घात घटा दो घटा एक बटा दो की घात घटा तीन, कोष्ठक अंत, भाग एक बटा चार की घात घटा दो। दो, पाँच बटा आठ की घात सात गुणा आठ बटा पाँच की घात पाँच। हल एक, कोष्ठक प्रारंभ, एक बटा तीन की घात घटा दो घटा एक बटा दो की घात घटा तीन, कोष्ठक अंत, भाग एक बटा चार की घात घटा दो बराबर है कोष्ठक प्रारंभ, एक की घात घटा दो बटा तीन की घात घटा दो घटा एक की घात घटा तीन बटा दो की घात घटा तीन, कोष्ठक अंत, भाग एक की घात घटा दो बटा चार की घात घटा दो बराबर है कोष्ठक प्रारंभ तीन की घात दो बटा एक की घात दो घटा दो की घात तीन बटा एक की घात तीन, कोष्ठक अंत, भाग चार की घात दो बटा एक की घात दो बराबर है कोष्ठक में नौ घटा आठ भाग सोलह बराबर है एक बटा सोलह। दो, पाँच बटा आठ की घात घटा सात गुणा आठ बटा पाँच की घात घटा पाँच बराबर है पाँच की घात घटा सात बटा आठ की घात घटा सात गुणा आठ की घात घटा पाँच बटा पाँच की घात घटा पाँच।
बराबर है पाँच की घात घटा सात बटा पाँच की घात घटा पाँच गुणा आठ की घात घटा पाँच बटा आठ की घात घटा सात बराबर है पाँच की घात घटा सात घटा घटा पाँच गुणा आठ की घात घटा पाँच घटा घटा सात बराबर है पाँच की घात घटा दो गुणा आठ की घात दो बराबर है आठ की घात दो बटा पाँच की घात दो बराबर है चौंसठ बटा पच्चीस। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगदोह, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.